नमस्कार मेरा नाम है डॉक्टर विनीद गुपंदर गुप्ता, MBBS, MD and DM, AIMS New Delhi और मैं दिल्ली में सिद्धे कैंसर वर शिष्षक यारे की medical oncologist तो आज के हमारे वीडियो का शिष्षक है neuroendocrine tumor यारे की NET तो इस वीडियो में हम इस बहुत ही special और बहुत ही rare tumor के बारे में आपको चानकारी देगे तो सबसे बहुत ही यह है कि NET क्या होता है तो NET एक बहुत ही rare और uncommon तरह का tumor होता है शरीर में हम देखते है कि अलगला cancer अलगला अंगों में उत्पर्ण होता है जैसे कि brush में उत्पर्ण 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 उत्पर् उसे से correct करने के लिए hormonal signals का साहरा लेते हैं तो जो सेल यह signal बनाते हैं इन सेल के cancer में convert होने से जो डूमर बनता है उसको हम neuroendogranid tumor यानि NET होते हैं तो neuroendogranid tumor के बारे में यह जानना बहुत जरूरी है कि यह एक बहुत ही है डिपेंटनारी ना प्रतानी कि हें आधिवी में भुट्त क्यूमat है निर्फ म मिलाम वे पेंगी नांगों से कि पेच्ष निकल सकते हैं, या निकल सकते हैं, इसके अलाबा बोडी के अन्य अंगों से भी रेरली ए टूमर निकल सकते हैं दूसी तरह इन टूमर की बहेवियर भी अलग लग होती है कुछ टूमर तेजी से बढ़ते हैं, तेजी से फैनने वाले टूमर होते हैं जिनको हम हाई-grade Neurondogran टूमर बोलते हैं और कुछ टूमर बहते स्लोली चलने हैं, बढ़ने और फैनने वाले टूमर होते हैं जिनका चेंज बने में कई साल का टाइम भी लग सकता है इन टूमर को हम low-grade Neurondogran टूमर बोलते हैं साथ ही एक और तरह का classification ही होता है, इसको हम functional और non-functional Neurondogran टूमर बोलते हैं तो कुछ Neurondogran टूमर ऐसे होते हैं, जो अलग-लग हॉर्मोन मनाते हैं जिससे बोडी में कई तरह के reaction हो सकते हैं इनको हम functional NET बोलते हैं और कई NET में कोई hormone नहीं नहीं करता है, जिनको हम non-functional NET बोलते हैं तो चुकि NET के इतने अलग-लग vibrant प्रकार होते हैं यह बहुत important है कि NET का इलाज एक NET specialist ही करें average cancer specialist कई बार NET का सही इलाज नहीं कर पाते हैं तो बहुत important है कि NET specialist का advice NET के treatment नहीं कर फॉलो की जाएं तो आई यह next बात करते हैं कि NET का इलाज का सही किया जाता है तो NET का इसा तरह है कि इसमें बहुत सारे women अलग-लग तरह के इलाज की प्रत्तियों का इस्तमाल किया जाता है मेजर टॉर पे इसमें surgery, observation, targeted therapy, immunotherapy, biological या hormone therapy, chemotherapy और radiolucleine therapy की बात हम normally करते हैं तो चुकि इत्ती सारी अलग-लग treatment हमारा पास available है बहुत ही important है कि patient को बहुत ध्यान से select किया जाए कि किस patient में कौन सी therapy यूज़ करनी है और किस patient में कौन सी therapy नहीं यूज़ करनी तो यदि हम जल्दी जल्दी इन तरपिस के वारे में बात करें तो surgery का से हमारा मतलब है कि जिन आदमियों का tumor पूरी तरह से काट के body से निकाला जा सकता है उनको operation करके tumor को body से remove कर दिया जाए तो important चीज़ यह है कि surgery का फैदा तब है यदि शरीर का 100% tumor आप काट के निकाल सके वरना जो भी tumor body में रह जाएगा वो बाकी tumor को फिर से generate कर देगा दूसी therapy यह observation यानि कि wait and watch तो important चीज़ है कि कई neuroendocrine tumor बहुत ही slow growing और inactive होते हैं और कई tumor ऐसे होते हैं जिनमें अगर हम कुछ पी ना करें बस routine intervals पे scan करते रहे तो यह देखा गया है कि tumor बढ़ता नहीं और असी level पे maintain रहता है कई बार कुछ patients में ऐसे भी देखा जाता है कि observation पे ही tumor कई साल बढ़ता नहीं और असी level में maintain रहता है तो carefully selected patients में observation की option भी होती है यानि कि कोई दबाई ना दी जाए और tumor को बस closely wait and watch में डखा जाए पाइलोजिकल यह आ हॉर्मोन देरपी नेक्स देरपी आती है चुकि निवरों नगरेंट टूमर एक ऐसे ट्योग सेल से निकलते है जो हॉर्मोन बनाता भी है और हॉर्मोन का signal रसीब भी करता है इस signal को manipulate करके उस cell के बढ़ने के tendency को block किया जा सकता है तो हॉर्मोन देरपी जेनरली नोरो अंडरेंट टूमर जो लो ग्रेड वाले होते हैं उनमें ज्यादा इस्तवाल करते हैं और अच्छे चीज़ यह है कि हॉर्मोन देरपी के साइट पर बहुत कम होते हैं और तुमारी काफी लंबे से बेदब इससे manage की जा सकती है अगली पत्रती जो important है उसको हम बोलते है targeted therapy तो targeted therapy से हमारा मतलब है वो तरपी जो कुछ special tumor के systems पर काम करें जो सरफ tumor में abnormal है और बाकी body में abnormal नहीं है नेटरज़ यह होता है कि चुकी वो defect सिर्फ tumor जिल में है और बाकी body के cells में नहीं है जेनरली यह therapies काफी कम side effects वाली therapy होती है तो यदि हम neuroendocrine tumor की बात करें तो targeted therapy को commonly हम anti-angiogenic therapy बोलते हैं तो किसी भी tumor को यदि बढ़ना है और फैलना है तो उसे एक independent blood supply की जवरत होती है तो यदि हम tumor को यह blood supply बनाने की जो process है इसको हम block कर सके तो हम tumor का growth बहुत लंबे समय तक control और manage कर सकते हैं और इसी को anti-angiogenic therapy केते हैं तो neuroendocrine tumors में anti-angiogenic therapy काफी बार यूज की जाती है और इस result काफी अच्छा है important चीज़ यह है कि इस therapy के side effect काफी कम होते हैं commonly यह treatment हम गूलियों के रूप में दे सकते हैं जिससे कि patient को काफी comfort और normal lifestyle maintain रहने में हेल्प जोती है अगली पतिती जो neuroendocrine tumor पर काफी commonly यूज की जाती है उसको हम बोलते है PRRT यानि कि radioucleid therapy तो radioucleid therapy से हमारा क्या थाथ पर गया है यह देखा गया है कि कुछ radioactive atom यानि कि जो radiation therapy release करते है कुछ आइटम जो naturally radioactive है उन्हें कुछ ऐसे chemical से जोड़ा जा सकता है जो की सिरफ और सिरफ neuroendocrine tumor के पाश जाके उसमें उन्हेंज में एंटर करती है तो इसका अताथ परिये यह है कि जब हम इस chemical को बोड़ी में देते है तो वो सिरफ बोड़ी में उसी जटाबर जाके बाइंड करती है जापर की neuroendocrine tumor है और वहाँ पर local area में radiation की बज़े से उन्हेंज की death हो जाती है और बिमारी का खात्रम हो जाता है तो यह एक बहुत ही unique और modern therapy है जिसको जावड़ातर low-grade neuroendocrine tumor में यूज किया जाता है और देखा गया है कि लोगों को बहुत ही अच्छा response इस treatment से मिलता है तो इस therapy को हम PRRT या neuroradionuclead therapy बोलते है और important चीज यह है कि इस therapy के बहुत जादा side effects पर नहीं होते है और बहुत ही safe and effective treatment यह होती है फिर अगली treatment जो neuroendocrine tumor हो commonly used होती है वो है immunotherapy तो immunotherapy एक नया नज़रिया cancer को treat करने का है जो cancer को मारने के लिए directly cancer को attack ना करके body के अपने immune system को cancer से interact करवाती है ताकि body के अपने immune system खुच जागे cancer को मारे important चीज यह है कि जिन लोगों को immunotherapy से फाइदा होता है उनने generally काफी लंबे समय immunotherapy से फाइदा होता है और इस treatment के side effect relatively कम होते है तो selected patients में इस therapy का बहुत ही अच्छा फाइदा है और बिमारी को काफी अच्छी तरह control किया जा सकता है काफी cancer effects के सथ लास्ट में बात करते हैं chemotherapy की तो traditionally chemotherapy cancer को treat करने का एक पुराना तरीका है जो classically women cancerous of ourselves से इस्तिमाल करता जा रहा है neuroendocrine tumor में भी chemotherapy का इस्तिमाल काफी aspects में किया जा सकता है परंतो जारता chemotherapy का इस्तिमाल high grade neuroendocrine tumors में ज़्यादा किया जाता है low grade neuroendocrine tumors जोगे slow बढ़ते हैं कभी कभी chemotherapy का इस्तिमाल किया जा सकता है और अच्छा benefit मिलता है पर mostly high grade neuroendocrine tumor में कीमो तरफी का इस्तमाल आज की दुनिया में ज्यादा होता है हालकि new treatment जैसे हमने पिछले जो treatment बताई ये धीरे धीरे कीमो तरफी से ज्यादा effective और ज्यादा useful आती जा रही है और कीमो तरफी का neuroendocrine tumor के role में role कम होता जा रहा है परतु फिर भी modern निरा में कीमो तरफी काफी safe और effective तरीके से neuroendocrine tumor का खात्मा कर सकते है कुछ नई कीमो तरफी protocol ACP है जिसमें injection की बजाए कीमो तरफी गोली के भूब में दी जाती है और कीमो तरफी के sideput काफी कम होते है ताकि patient काफी normal और अच्छी quality of life के चार अपने tumor को manage कर सके और से control कर सके तो जब हमार पास इतना बड़ा arsenal है यह 7 आठ therapies हमार पास available है neuroendocrine tumor को मारने के लिए तो important question यह है कि कौन सी therapy किस patient में use की जाए तो दोस्तों यह एक अच्छे medical oncologist का काम है कि वो इस arsenal में से decide करें कि कौन सी treatment किस patient के लिए अच्छी है जैसे का हमने शुरू में बताया था हम neuroendocrine tumor बहुत ही complex tumor है और अलगलग patient में पर्सनेस तरपी से best तरपी एक अच्छे doctor को choose करके अलगलग patient को offer करना है हर patient के लिए अच्छी नहीं है कुछ patients के लिए PRRT एक अच्छी option रहती है कुछ patients के लिए immunotherapy एक good option रहती है कुछ patients के लिए target therapy एक good option होती है यह dependent करता है कि patient में विमारी किस exact subtype की है और कितनी फेली हुए तो दोस्तों इसी के साथ हम अपना ये वीडियो आज का समाप करते है Neuron, Dig and Tumor एक बहुती बड़ा और complex topic है तो यदि आपको इस topic के बार में और information चाहिए तो आप मारी website पे जाके इस topic के बार में detail में पढ़ सकते है यदि कोई सवाल है आपका जो इस वीडियो के द्वारा solve नहीं हुआ है या आपको वोई question है तो screen पे हमारे social media links अभी displayed है आप इन channels के तो हमें contact कर सकते हैं हमें अपने सवाल ये अपने messages बेज सकते हैं और हम कोशिच करेंगे कि जल सजल आपके सवाल ये query का answer हम आपको वापिस बेजें आप video comments में भी अपने questions और query डाल सकते हैं और हम कोशिच करेंगे जल सजल इन पे respond करें साथ ही अधि आपको ये video अच्छा लगा और आपको इसमें दीगे information useful लगी तो आप हमारे चैनल को subscribe जरूर करें क्योंकि हम time to time cancer के latest modern large के videos upload करते रहते हैं और इससे आपको जिस तरह की जैनकारी चाहिए है वो हम आपको कोशिच करेंगे प्रवैड करने की यदि आपको कोई suggestion है किसी तरह का video आप चाहते हम बनाएं आपकी information के लिए तो आप comments में वो suggestion दिये सकते हैं और हम कोशिच करेंगे कि जल से जल आपका video आप तक दिया जाए तो दोस्तों इसके साथ ही हम ये video finish करते हैं Thank you